दोस्तों, हम लोग H T M L C S S को यूज़ करके एक वेबसाइट क्रिएट कर रहे थे और ऑलरेडी हमने दो लेक्चर्स इसके ऊपर देख लिया है। आज ये हमारा थर्ड वीडियो है। हमारा ये Barber Shop हेयर स्टूडियो की वेबसाइट चल रही थी और काफ़ी डिटेल में मैंने आपको इसका डेमो भी दिखा दिया था। इसके ओवरव्यू को भी मैंने आपको ऑलरेडी चेक करा दिया है। डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मेंशन है, आप जा करके चेक कर सकते हो। राइट, ये हमारी लास्ट वीडियो थी। सो, यहाँ पे मैं आता हूँ अगेन बैक और अब तक जो हमने क्रिएट किया है वो ये है कि हमने यहाँ पे हेयर स्टूडियो लिख लिया और हमारा एक टैग लाइन हमने यहाँ पे लिख लिया है। आप नोटिस कर सकते हो इसका डिज़ाइन अलग है, ये थोड़ा ज़्यादा अच्छा लग रहा है, थोड़ा फैंसी सा लग रहा है और ये थोड़ा सा इटैलिक है। और यहाँ पे आकर के देखेंगे तो फ्लैट सा है जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे फॉन्ट्स होते हैं। तो ज़रा हम फॉन्ट्स को चेंज करते हैं और उसके बाद ज़रा हम इस बटन्स को भी क्रिएट करेंगे आज की वीडियो के अंदर। पूरी कोशिश रहेगी कि इस बटन को भी मैं कवर अप करूँ। सबसे पहला काम तो ये करते हैं कि आप नोटिस करोगे ये थोड़ा सा इटैलिक है, तिरछा है, टेढ़ा है, टिल्ट जिसे हम कहते हैं, बट ये नहीं है। ये मेरे बैनर के ऊपर का जो टेक्स्ट है ये वो चीज़ है। तो उस चीज़ के लिए आप चेक कर सकते हो बैनर टेक्स्ट के अंदर हमारा पी टैग, जो कि हमारा ये है बैनर टेक्स्ट के अंदर पी टैग, इसका हमने फॉन्ट दिया था। इस जगह पे आकर के आपको लिखना है फॉन्ट स्टाइल, तो आप लिखोगे फॉन्ट माइनस स्टाइल और ये रहेगा आपका इटैलिक। इटैलिक करके आपको इसको सेव करना है, इस जगह पे आकर के रिफ्रेश करना है तो ये इटैलिक हो जाएगा। बड़ा ही सिंपल था। अब ये जो फॉन्ट है और ये जो फॉन्ट है हमें उसकी रिक्वायरमेंट है, तो इसके लिए ज़रा हम वो कर लेते हैं। इस चीज़ के लिए आप गूगल पे आ जाओगे। गूगल पे आने के बाद आपको सर्च करना है गूगल फॉन्ट्स। डायरेक्ट अगर वेबसाइट की बात करूँ तो ये होता है आपका fonts dot Google dot com. So आप चले जाओगे गूगल फॉन्ट्स के ऊपर और इसके ओपन होने का आपको वेट करना है। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ से आप डिफरेंट डिफरेंट फॉन्ट्स को सर्च कर सकते हो। सो, यहाँ से हमें अपने लिए एक अच्छा सा फॉन्ट फैमिली सेलेक्ट करना है। आपको जो अच्छा लगता है आप उसे रख सकते हो। मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ एक नेम को के ए यू एस। तो आपने देखा ये वाले हमें रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे आप आ जाओगे और आपको सिंपली इसके नेम के ऊपर कहीं भी क्लिक कर देना है। ये पूरा सा एरिया आपके पास बना हुआ है, आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करोगे। इसके ओपन होने के बाद यहाँ पे अगर आप राइट हैंड साइड पे देखोगे तो एक ऑप्शन मिलता है सेलेक्ट दिस स्टाइल. आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा और इसके बाद यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो इस फॉन्ट का आपको नेम देखने को मिलेगा। तो यहाँ से मैं आता हूँ बैक। बैक आने के बाद यहाँ से मुझे दूसरे फॉन्ट की रिक्वायरमेंट है जो कि हमारा पॉपिंस रहने वाला है। पॉपिंस यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो और इसके ऊपर आप क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद सेलेक्ट दिस स्टाइल, अगेन आपको वही करना है और इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। पॉपिंस जो है वो भी आपका आ जाएगा। सो अगर आप पॉपिंस के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे अगर मैं इसे क्लोज कर दूँ तो आप नोटिस करोगे ये जो चीज़ें हैं वो मेरे पॉपिंस के लिए है और ये जो है वो फर्स्ट वाले के लिए है, ठीक है। और यहाँ पे आपको दोनों देखने को मिलेगा कि ये हमारा फर्स्ट वाला है, ये पॉपिंस के लिए है। और अगर नीचे स्क्रॉल करूँगा तो आपको दो अलग-अलग लाइनें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। अब आपको ये जो लिंक लिखा हुआ है ना, ये पूरा यहाँ से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आप आ जाओगे अपने कोड पे HTML में। हेड टैग जो आपने क्लोज़ किया है उससे पहले आकर के आप ज़रा इसको पेस्ट करोगे, ठीक है। ये आपका इस जगह पे पेस्ट हो जाएगा। जूम बहुत ज़्यादा है, मैं कम कर देता हूँ। ऑल राइट, ये आपको इस जगह पे पेस्ट करना है। अगर आप अपने वेब पेज पे आकर के रिफ़्रेश करोगे तो कोई फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलेगा। हमें कुछ और चेंजेस भी करने होते हैं इसके अंदर। अब इसके बाद जो हमारे CSS की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं वो भी कॉपी करना है। जैसे कि ये जो पॉपिंस है मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और मैं चाहता हूँ कि जो भी मेरा डिज़ाइन हो ओवरऑल उसके अंदर पॉपिंस आ जाए, तो मैं ऊपर जाऊँगा। इस जगह पे आने के बाद जो मैंने स्टार लगा रखा है इसके अंदर फॉन्ट फैमिली पॉपिंस को मैं पेस्ट करके सेव करूँगा। इससे क्या होगा, मेरे एंटायर डॉक्यूमेंट के लिए जो भी टैग्स होते हैं HTML के, उसके लिए यहाँ पे पॉपिंस अप्लाई हो जाएगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हो उस चीज़ को, राइट। तो ये जो है ये एंटायर डॉक्यूमेंट के लिए है। आप अगेन आओगे बैक और ये जो आपका पहला वाला है इसे आप कॉपी करोगे। कॉपी करके आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके जो आपका एच वन है, मैंने कहा इसकी फॉन्ट ये रहने वाली है। तो इसके बाद मैंने इसको सेव किया, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश किया तो आप नोटिस करोगे ये हमारा फॉन्ट चेंज हो चुका है। आप चेक कर सकते हो यहाँ पे। मैं एक चीज़ देख पा रहा हूँ, ये थोड़ा सा ऑड लग रहा है, सो इसे हम बोल्ड कर सकते हैं थोड़ा सा। सो इस चीज़ के लिए हमारा पैराग्राफ था, इस चीज़ के लिए मैं इसमें आ जाऊँगा पैराग्राफ में और यहाँ पे मैं इसको स्पेसिफाई करता हूँ फॉन्ट वेट। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया फॉन्ट वेट और इसके अंदर आपको लिखना है बोल्ड। सेव करेंगे आप इसको। सेव करने के बाद इस जगह पे आओगे, रिफ्रेश करोगे तो वो पहले से थोड़ा सा बेटर आपको लुक देगा। तो इस तरीके से आप गूगल फॉन्ट्स को यूज़ कर सकते हो अपनी वेबसाइट के लिए। अब हमें इस गूगल वाले पेज की कोई ज़रूरत नहीं है गूगल फॉन्ट्स की, आप इसे सिंपली कट कर सकते हो। अब इसके बाद अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो मेरे पास कुछ बटन्स हैं, दो बटन्स हैं, find out and read more. तो इन बटन्स को मुझे क्रिएट करना है। कहाँ पे? इस जगह पे हमें उन बटन्स को क्रिएट करना है। इस चीज़ के लिए आप आ जाओगे अपने HTML के अंदर और ये जो हमने डिज़ाइन किया था, बेसिकली हमने लिखा हुआ अपना पी टैग, ऑब्वियसली वो मुझे पी के नीचे ही चाहिए, below this P tag. So हम यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आप पी के बाद आ जाओगे और यहाँ पे आपको बनाना है एक डिव, एक डिवीजन आपको क्रिएट कर लेना है हमारे उस बटन के लिए और इस डिव को आपको क्लोज कर देना है। अब इस डिव की भी स्टाइलिंग करेंगे ऑब्वियसली, तो डिव का क्लास आ, ये मेरे बैनर का बटन है, so let's make it banner B T N. आप जो मर्जी रखें, फ़र्क नहीं पड़ता, इट कैन बी एनीथिंग। और इस डिव के अंदर आने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे और एक A H R E F anchor tag आपको स्टार्ट कर लेना है। क्लिक होगा तो कहाँ जाएगा, मैंने कहा कहीं नहीं, इसी जगह पे रहेगा। इसके ऊपर का टेक्स्ट क्या रहेगा, तो मैंने कहा फाइंड आउट, एंड इसके बाद आपको अपना एंकर टैग क्लोज करना है। ये करके मैं इधर आता हूँ, सेव एंड रिफ्रेश करता हूँ, तो आप नोटिस करोगे ये फाइंड आउट आपके सामने आ चुका है। सीधे ये फाइंड आउट आपके सामने ये रहा, राइट। सो जूम मैंने कम कर दिया यहाँ पे, और इस जगह पे आकर के हम इसका एक डुप्लीकेट बना करके इसे कर देंगे रीड मोर। तो बेसिकली दो लिंक्स चाहिए हैं मुझे। ऑब्वियसली यहाँ पे आकर के अगर मैं आपको रिफ्रेश करके चेक कराऊँ तो find out and read more आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो, बट ये लिंक है, ये बटन नहीं है। This is not a button, ये सिर्फ आपका एक लिंक है। अब ज़रा इसकी स्टाइलिंग करते हैं। हमने इसको बना रखा है बैनर बी टी एन, सो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर रहा हूँ, इस जगह पे आ गया मैं, और क्योंकि मैंने इसको क्लास स्पेसिफाई किया है तो यहाँ पे आ जाएगा डॉट। इसका जो मार्जिन है वो मैं कर देता हूँ 70 पिक्सल, ऑटो 0। जो मार्जिन वगैरह है इसके ऊपर ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो आपको मिल जाएगी, आप चले जाना चैनल के प्लेलिस्ट में और CSS playlist से आप ये सारी चीज़ें सीख सकते हो डिटेल में कि ये CSS की चीज़ें कैसे काम करती हैं, अगर आपको कहीं भी डाउट आता है तो ठीक है। तो मैंने इसको करंटली वो स्पेसिफाई कर दिया, मार्जिन 70 पिक्सल ऑटो 0। अब इसको मैं सेव करके इस जगह पे आकर के रिफ्रेश करता हूँ तो आप नोटिस करोगे ये नीचे की तरफ शिफ्ट हो गया, राइट। अब इससे हम क्या करेंगे, एज इट इज़ इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ बैनर बी टी एन, और बैनर बी टी एन कॉपी करने के बाद मैंने स्पेसिफाई किया एक्चुअली उसके अंदर एंकर टैग्स है। ये हमारा बैनर बी टी एन है, उसके अंदर हमारे एंकर टैग है, तो उसका CSS मुझे क्रिएट करना है। तो मैंने कहा ए टैग, और इसके बारे में हम यहाँ पे CSS बनाएंगे। इसका मैं एक विड्थ स्पेसिफाई कर रहा हूँ, लेट अस से 150 पिक्सल्स, और यहाँ पे आकर के मैं इसको सेव एंड रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आपको करंटली कोई फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। अगर मैं आपको यहाँ पे आकर के चेक कर रहा हूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट ये ब्लू कलर का है जो कि आप नहीं देख पा रहे। सो, इस चीज़ के लिए हमें लिखना होता है टेक्स्ट डेकोरेशन, जो सजावट है हमें वो नहीं चाहिए। सो, ये होता है आपका नन। अगर आप इसको नन कर दोगे और ये जो आपका नीचे अंडरलाइन है ना, यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे ये एक अंडरलाइन है, और अगर मैं आपको अब इसको रिफ्रेश करके चेक कर रहा हूँ तो ये अंडरलाइन यहाँ से गायब हो जाएगा। मैंने रिफ्रेश किया, सी दिस, वो आपका अंडरलाइन हट चुका है। ऑब्वियसली इसका कलर भी मुझे वाइट करना है, सो इस चीज़ के लिए मैं यहाँ पे आ जाऊँगा और मैं इसको स्पेसिफाई करूँगा कलर वाइट और इसको हम सेव करेंगे। इस जगह पे आकर के रिफ्रेश करेंगे तो आपके पास ये वाइट कलर में देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली ये थोड़ा सा बोल्ड होना चाहिए तो फॉन्ट वेट आप यहाँ से कॉपी कर लो, इस जगह पे आकर के पेस्ट कर दो, यहाँ पे आकर के सेव एंड रिफ्रेश, तो आपका ये यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और क्योंकि इसको एक देखो ये लिंक है, इसे एक बटन की तरह क्रिएट करना है, सो यहाँ पे आकर के जरा आप इसको करें डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक, तो डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक आपका हो जाएगा। ये मैंने कर दिया, एक ब्लॉक के फॉर्मेट में ये रहेगा। और मार्जिन कर देता हूँ मैं लेटेस्ट से टॉप बॉटम से ज़ीरो। सो यहाँ पे आते हैं हम लोग मार्जिन ज़ीरो और लेफ्ट राइट से टेन पिक्सल्स। ये कह के मैंने इसको सेव किया और यहाँ से आकर के रिफ्रेश किया तो यहाँ से आपको गैप देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये मेरा अभी तक क्रिएट हो चुका है और जितनी इसकी विड्थ दी हुई है ना वो इनलाइन ब्लॉक है। आप देख रहे हो मैं इधर भी माउस रख रहा हूँ तो भी आइकन चेंज हो रहा है, यहाँ तक भी है जितना इसका विड्थ लगा हुआ है। रीज़न इज़ यहाँ पे हमने इस ए का विड्थ दे रखा है 150 पिक्सल्स का, तो ये 150 पिक्सल्स तक ये इनलाइन ब्लॉक बन चुका है और ये एक बटन की तरह एक्ट करेगा। सिमिलरली थोड़ा सा पैडिंग को अप्लाई कर लेते हैं। सो मैं यहाँ पे आ गया और मैंने स्पेसिफाई किया पैडिंग, लेट अस से इसको मैं रख लेता हूँ 12 पिक्सल्स एंड दूसरे तरफ से रख लेते हैं 0। सेव एंड रिफ्रेश, तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। इसके बाद मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे स्पेसिफाई कर देता हूँ बॉर्डर, लेट अस से 1 पिक्सल सॉलिड वाइट। इसके बॉर्डर के ऊपर भी सेपरेट वीडियोस हैं मेरे पास डिटेल्ड में सी एस एस प्लेलिस्ट के अंदर, तो आप नोटिस करोगे वो 150 पिक्सल्स जो हमने स्पेसिफाई किया है ना, ये 150 पिक्सल्स, उसमें आपको यहाँ पे बॉर्डर देखने को मिलेगा। आप इसे इंक्रीज कर सकते हो, आप इसको 0.5 रख सकते हो, 0.5। मैं करंटली यहाँ पे 3 पिक्सल करके देखूँ ये कैसा लगेगा। सो लुक्स गुड बट थोड़ा सा ऑड हो गया एक्चुअली। 2 पिक्सल करके यहाँ पे save and refresh, quite okay है, पहले से मच बेटर है। I think 1.5 will be okay. मैंने इसको सेव किया, रिफ्रेश किया, no. All right, so let's go with 2 and save and refresh. तो हमने बटन्स को भी क्रिएट कर लिया। अब हमें रिक्वायरमेंट है हमारे इस एनिमेशन की। एनिमेशन मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करा दूंगा। ऑलरेडी ये वीडियो थोड़ी बड़ी बन चुकी है और डिटेल था ये क्योंकि काफ़ी ज़्यादा। उम्मीद करता हूँ आप समझ चुके होंगे कि आपको ये सारी चीज़ें कैसे परफॉर्म करनी है जो हमने अब तक किया। अगर आपने इस सीरीज़ को अब तक फॉलो अप नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन से लिंक लो, प्लेलिस्ट मिलेगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और समझ में आ चुका हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.